नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त नेहा शर्मा। स्वागत है आपका Kundli Tv के शो पंडित जी कहन में, जिसमें हम आपको वास्तु, एस्ट्रो और न्यूमरोलॉजी से जुड़ी बेहद रोचक जानकारी देते हैं। तो चलिए सबसे पहले स्वागत करते हैं आचार्य कमल नंदलाल जी का। नमस्कार पंडित जी।
नमस्कार नेहा जी और दर्शकों आपको भी बहुत बहुत नमस्कार।
फ्रेंड्स, बोर्ड परीक्षा में हर साल लाखों स्टूडेंट्स बैठते हैं जिनको रिजल्ट का इंतज़ार रहता है। साथ ही साथ एक और उनको घबराहट रहती है अच्छे अंक पाने की, और दूसरी तरफ घबराहट होती है अपना अच्छा करियर चूज़ करने की। आज हम पंडित जी से जानेंगे कि क्या हम कुंडली के भाव से देखकर ये जान सकते हैं कि हम कौन सा करियर चूज़ करें।
जवाब बिल्कुल हाँ है नेहा जी, और दर्शकों के लिए बहुत अच्छा टॉपिक उठाया है। एग्जामिनेशन खत्म हो चुके हैं, अब बच्चे इंतज़ार कर रहे हैं अपने रिजल्ट्स का, रिजल्ट्स भी आ चुके हैं। इसके बाद बहुत स्पेसिफिक प्रश्न है, किस फील्ड में जाएं, किस Stream में चुनें।
जी।
जो बच्चे बायोलॉजी चुनते हैं उनका पहला टारगेट होता है कि वो डॉक्टर बन जाएं। सभी डॉक्टर नहीं बन पाते।
जी।
जो बच्चे मैथमेटिक्स चुनते हैं, यानी कि पीसीएम चुनते हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स, उनका पहला ये होता है कि हम आईआईटी क्लियर कर लें या हम किसी बहुत खास इंजीनियरिंग कॉलेज में चले जाएं।
जी। जी।
जो बच्चे आर्ट्स लेते हैं उनका भी उद्देश्य यही होता है कि आगे जाकर के वो आईएएस का एग्जाम क्लियर कर सके, एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज ले सकें, आईआरएस कर सकें। कुछ बच्चे जो एनसीसी लेते हैं वो इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज में भी जा सकते हैं, नेवी में भी जाते हैं, आर्मी में भी जाते हैं, फोर्सेस में जाते हैं। लेकिन क्या हमारे द्वारा जो किया गया चुनाव है, क्या वो हम सभी कर पाते हैं? वो अगर ऐसा होता तो हर साल लाखों करोड़ों बच्चे डॉक्टर्स बन जाते हैं।
जी।
एटलीस्ट 10 लाख से ऊपर तो डॉक्टर्स बनते, 10 लाख से ऊपर इंजीनियर्स बन जाते। लेकिन क्या ऐसा होता है हकीकत में?
जी।
नहीं होता।
जी, बिल्कुल नहीं। जी।
मूलतः क्या होता है कि हमारी जो कुंडली होती है ना, या हमारा जो वैधनी है जो विधाता ने लिख दिया है, हम उसको फॉलो नहीं करते हैं। जब हम अगर उसको फॉलो कर लें और बेहतर तरीके से फॉलो कर लें और हमें पता लग जाए कि हम क्या बनने जा रहे हैं और हम बेस्टेस्ट क्या बन सकते हैं। देखिए नेहा, जो भी हम करते हैं वो ईश्वर ने तय कर रखा है और हम बेस्ट तब कर सकते हैं कि जब हम अपनी मर्जी को ईश्वर की मर्जी से मैच कर लें और हम ये जान लें कि हमारे लिए कौन सी Stream या कौन सा सब्जेक्ट जो है वो बहुत हमारे लिए फ्रूटफुल है, हम उसमें क्या कर सकते हैं।
जी। जी। जी।
जैसे आज हम बहुत सारे अभिनेता देखते हैं, आज हम बहुत सारे आईएएस ऑफिसर्स देखते हैं जिन्होंने मेडिसिन पढ़ी, जो इंजीनियर्स बन के आए। अल्टीमेटली उन्हें क्या बनना था? उन्हें आईएएस ऑफिसर बनना था, एडमिनिस्ट्रेटर बनना था। तो फिर उन्होंने एमबीबीएस करके या बीएचएमएस करके या बीएएमएस करके या बीई करके या एमई करके अपना समय क्यों बिगाड़ा?
जी।
जो लोग इंजीनियरिंग करते हैं उसके बाद फिर मैनेजमेंट करके किसी कंपनी में बिजनेस कंसल्टेंट बन जाते हैं, तो उनकी इंजीनियरिंग का क्या फायदा रहा?
मूलतः हम वो नहीं करते हैं जो हमें करना चाहिए। एक व्यक्ति अगर बहुत अच्छा पेंटर है और वो ये जानता है कि वो पेंटिंग में फाइनेस्ट कर सकता है, तो उसे बेहतर है उसे फाइन आर्ट्स लेनी चाहिए, वनस्पत इसके कि वो इंजीनियरिंग करे। मूलतः क्या होता है कि हम भेड़ चाल में चलते हैं। माँ बाप बच्चों के ऊपर प्रेशर डाल देते हैं कि आपको तो डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, आईएएस ऑफिसर बनना है, लेकिन मूलतः हर व्यक्ति ये नहीं प्राप्त कर सकता, ये हमें ध्यान देना होगा। कोई व्यक्ति बहुत अच्छा पेंटर बन सकता है, वर्ल्ड का बेस्टेस्ट पेंटर बन सकता है, हमारे इंडिया ने प्रोड्यूस किए हैं वर्ल्ड के बेस्टेस्ट पेंटर्स। कोई व्यक्ति अच्छा म्यूजिशियन बन सकता है, वर्ल्ड के बेस्टेस्ट म्यूजिशियंस हमारे इंडिया से ही निकले हैं, तानसेन और बहुत सारे एग्जाम्पल हैं उसके साथ में। आज हम किसी सेलिब्रिटी का नाम नहीं लेंगे, लेकिन हमारी राष्ट्र की धरोहर हैं कुछ ऐसी चीज़ें जिनके नाम से कई अवार्ड्स हैं। कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके जिनके पास में भारतीय सरकार द्वारा दिए अवार्ड्स हैं, उन्होंने इतनी ख्याति प्राप्त की है।
जी। जी।
कई लोग जिन्होंने शायद फार्मेसी पढ़ी, वो सुपरस्टार्स बन गए।
जी।
लेकिन ये निर्भर करता है कि आपकी कुंडली क्या कहती है। हर व्यक्ति की कुंडली उसके करियर का और उसके प्रोफेशन का चुनाव करती है।
तो पंडित जी, कुंडली के कौन से भाव से शिक्षा का पता लगाया जा सकता है?
देखिए, उसके लिए पीछे एक बेसिक सिस्टम है, उसको एक आपको समझना चाहिए कि आपका पांचवां भाव क्या कह रहा है और आप किस लाइन में आगे बढ़ने जा रहे हैं।
जी। जी।
देखिए, इसके पीछे बहुत सारी रीजनिंग है जिसको समझना पड़ेगा। पहली रीजनिंग कि हमारे भाव नंबर पांच का स्वामी किस नक्षत्र में बैठा है और किस उप नक्षत्र में बैठा है।
जी।
जैसे हम अगर मेष राशि के बारे में बात करें तो पांचवें भाव का स्वामी सूर्य है और सूर्य सपोज कीजिए श्रवण नक्षत्र में चंद्रमा के नक्षत्र में बैठा है।
जी।
उपनक्षत्र उसका क्या है वो डिसाइड करेगा कि आप किस Stream की एजुकेशन का चुनाव कर सकते हैं। नंबर एक। नंबर दो, प्रोफेशनलिज्म के लिए आपके दसवें भाव का स्वामी किस नक्षत्र में बैठा हुआ है ये डिपेंड करता है। मान लीजिए आपके दसवें भाव का स्वामी शनि है और वो भी श्रवण नक्षत्र में बैठा है, तो व्यक्ति संभावना ऐसी होती है कि पानी का बिजनेस चुनेगा या पानी से संबंधित बिजनेस चुनेगा।
जी।
ऐसे लोग नेवी में जाते हैं, नेवी मर्चेंट नेवी में जाते हैं, मिनरल वाटर का काम करते हैं, लिक्विड से रिलेटेड काम करते हैं, दूध का धंधा करते हैं, लिकर का धंधा करते हैं, और ऐसे लोग जो होते हैं पानी से जुड़े रहते हैं।
जी। जी। जी।
डिपेंड करता है आपका भाव क्या कहता है। इसके अलावा एक सिस्टम है जिसे हम कहते हैं के सी डी, काल चक्र दशा। जिस तरीके से हम विंशोत्तरी की बात करते हैं महादशाओं की, उसी तरीके से एक और दिशा होती है जिसे हम कहते हैं के सी डी।
जी।
के सी डी का जो रूल होता है वो अंश से निकलता है, यानी कि चंद्रमा से दसवां भाव आपका करियर सेटल करेगा। करियर किस दिशा में जाएगा? चंद्रमा से दसवें भाव का स्वामी जो है उस जहां वो बैठा है उससे दसवां भाव क्या कह रहा है, इसे कहते हैं विमंश।
जी पंडित जी, जैसे हमारे नौ ग्रह हैं, कहते हैं कि नौ ग्रह अलग अलग क्षेत्रों में अपनी अपनी रुचि बताते हैं, तो किस प्रकार से हमें बताइए थोड़ा सा।
जी बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, शुरुआत करते हैं हम सूर्य से। सूर्य रिप्रेजेंटेटर है आपके सिविल सर्विसेज का, नेतागिरी का। सूर्य रिप्रेजेंटेटर है आपके एडमिनिस्ट्रेशन का। चंद्रमा रिप्रेजेंटेटर है पानी का, मन का, एक्शंस का जो आप मुंह पे लेते हैं, आपके भावनाओं का। बहुत सारे ब्यूटिशियंस हैं, वो भी चंद्रमा से रिलेटेड ही होते हैं।
जी।
जो ब्यूटी पार्लर चलाती हैं लेडीज़, वो भी चंद्रमा से ओरिएंटेड होती हैं। बार के ओनर, लिकर शॉप के ओनर, जूस वेंडर्स, पानी बेचने वाले लोग, पानी का धंधा करने वाले लोग, मिल्क मैन, ये सारे के सारे दूध से संबंधित होते हैं। चावल बेचने वाले लोग। इसके साथ अब बात करेंगे हम मंगल की। मंगल वाले लोग सोल्जर्स होते हैं, पुलिसमैन होते हैं, बूचर्स होते हैं, कसाई जिसे कहते हैं, प्रॉपर्टी डीलर्स होते हैं, डॉक्टर्स होते हैं, कंस्ट्रक्टर्स होते हैं और रेस्टोरेंट चलाने वाले लोग होते हैं, हलवाई होते हैं।
जी। जी।
इसके बाद हम बात करेंगे बुध की। बुध वाले लोग बेस्ट मैनेजर्स होते हैं, बेस्ट पब्लिक स्पीकर्स होते हैं। बुध जनित लोग बौद्धिक रूप से काम करते हैं, क्लर्क्स होते हैं। अब बात करते हैं बृहस्पति की। बृहस्पति से जनित जो लोग होते हैं वो ज़्यादातर एजुकेटर्स होते हैं, काउंसलर्स होते हैं, मेरे जैसे पंडित होते हैं, वो लोग गुरु होते हैं, शिक्षक होते हैं और गोल्ड वेंडर्स होते हैं जो गोल्ड का, डायमंड्स का, नगीनों का बिजनेस करते हैं।
जी।
इसके बाद हम बात करते हैं शुक्र की। शुक्र जनित लोग ब्यूटिशियंस होते हैं, एक्टर्स होते हैं, मॉडल्स होते हैं, वेब डिज़ाइनर्स होते हैं।
जी।
इसके साथ साथ शुक्र वाले लोग कुछ आ, वो भी होते हैं जो डांसिंग का काम करते हैं, ऑन स्क्रीन बैक स्क्रीन भी, दोनों। इसके बाद शनि वाले लोग होते हैं। शनि वाले लोग लॉयर्स होते हैं, जज होते हैं, मजदूर होते हैं, काश्तकार होते हैं, मछली पालक जो होते हैं वो होते हैं, किसान भी होते हैं। सात ब सात के अंदर सबसे बड़ी बात, ये वो लोग होते हैं जो मेहनत कश होते हैं, जो बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, मंगल की तरह मेहनत करने वाले लोग, लेकिन एक डिफरेंट Stream में। इसके अलावा हम बात करते हैं राहु जनित लोग, तो राहु जनित लोग दलाल होते हैं। वो वो काम करते हैं जो बैकएंड से काम होते हैं या दास्ता करते हैं, जैसे पियोन्स हो गए। इसके अलावा आप केतु वाले लोग हो गए। केतु वाले लोग भी बिचौली होते हैं, लेकिन एक दूसरे तरीके से वो साध्य का काम करते हैं, ज़्यादातर ग्रॉसरी स्टोर्स चलाते हैं, छोटे काम करते हैं। जितने भी आपने ठेले वाले जो देखे हैं जो फल वगैरह बेचते हैं, ये केतु से रिलेटेड सारी चीज़ें हैं। फुटकर काम करते हैं, परचून का काम करते हैं। बड़े लोग नहीं होते, ये बहुत छोटे लोग होते हैं। इसके अलावा सन्यासी गण होते हैं।
बृहस्पति के कुछ काम केतु से मैच करते हैं। अगर बृहस्पति किसी का प्रधान ग्रह है, कार्यपालक ग्रह है, तो वो बहुत बड़ा एस्ट्रोलॉजर बनता है। पूरे देश में, समाज में उसका नाम होता है, लोग उसकी इज्जत करते हैं, उसका पाँव छूते हैं। केतु वाला व्यक्ति संन्यासी होता है, वो अपने आप को प्रमोट नहीं कर रहा होता है, वो सन्यास की तरफ अग्रसर होता है, वो लोगों को शिक्षा देता है सब कुछ त्याग दो। और गुरु शिक्षा जो देता है उस समय पे वो बोलता है सब कुछ लो क्योंकि लक्ष्मी सही है, लेकिन लक्ष्मी कमाकर धर्म कीजिए। दोनों में डिफरेंस है।
पंडित जी, अभी बात कर रहे थे हम ग्रहों की।
जी
ग्रहों का अपना अपना क्षेत्र होता है, उनके प्रभाव भी अलग अलग होते हैं, लेकिन कई बार जब आपसी योग बनता है ये हमारे बनते कामों को बिगाड़ने लग जाते हैं।
जी जी
जो Stream हम चूज करते हैं उसमें हमें परेशानी आनी शुरू हो जाती है, उसमें हम सक्सेस नहीं हो पाते।
हम्म
तो ये कौन से योग हैं?
देखिए, मैं आपको एक उदाहरण तौर पर बताऊंगा इस योगों के बारे में और ऐसे योगों के बारे में। कई लोगों के जीवन में अगर दसवें भाव का स्वामी किसी की कुंडली में अगर हीन क्षीण अवस्था में आ जाए तो व्यक्ति वो करियर ना चुन करके अलग करियर चुनता है। जैसे अगर किसी व्यक्ति की कुंडली में दसवें भाव का स्वामी मूल त्रिकोण में है, अगर मूल त्रिकोण में है तो वो व्यक्ति कभी भी अपने बापता का काम यानी कि बापोती का काम, पैतृक काम नहीं चुनेगा। वो कुछ हटके करेगा, कुछ ऐसा करेगा, अनोखा करेगा कि दुनिया उसके नाम पे रश खाएगी। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका दसम भाव का स्वामी दसवें को ही इफेक्ट कर रहा होता है। ऐसे जो लोग होते हैं वो बापोती के काम को आगे बढ़ाते हैं, यानी कि अपने ट्रेडिशनल काम को आगे बढ़ाते हैं।
जी।
कई जगहों पर अगर दसवें भाव का स्वामी कहीं जगह पीड़ित हो जाए तो व्यक्ति का करियर ही सेटल नहीं हो पाता। उसको पता ही नहीं होता कि उसे क्या करना है, बस उसने कोई भी ग्रेजुएशन का सब्जेक्ट ले लिया कि आप सोचेंगे इसके बाद हमें क्या करना है। ऐसे लोग भी होते हैं। कई लोग ऐसे होते हैं जो गलत सब्जेक्ट का, गलत Stream का चुनाव कर देते हैं।
जी।
उसका कारण क्या होता है कि आपकी इच्छा सीखने पर एक अलग बात है, लेकिन प्रैक्टिस करना एक दूसरी बात है। कि जो लोग कभी जीवन में प्रैक्टिस जिस चीज़ को करते हैं वही आजीविका है। मान लीजिए किसी ने इंजीनियरिंग की पढ़ाई की, उसको करने के बाद में उसने मैनेजमेंट की पढ़ाई की और वो कहीं बिजनेस मैनेजमेंट में चला गया। अब उस व्यक्ति का इंजीनियरिंग पढ़ने का क्या सिद्धांत, क्या फायदा हुआ, ये सोचना पड़ेगा।
जी।
कुछ लोग जिन्होंने पूरे जीवन भर कुछ एक सब्जेक्ट पढ़ा, मेडिसिन पढ़ा, उनकी रुचि संस्कृत में आ गई, धर्म में आ गई, ज्योतिष में आ गई और वो एस्ट्रोलॉजर बन गए। तो अब उनके मेडिसिन पढ़ने का क्या लाभ हुआ? ये मूल सिद्धांत है। एजुकेशन तीन तरीके से देखी जाती है, भाव नंबर पांच से, भाव नंबर चार से और भाव नंबर बारहवें बारहवें से। बारहवें से क्यों? उसके पीछे एक मूलतः कारण है। देखिए, हमारा भाग्य का भाव है, भाग्य के भाव से चौथा भाव वो भाव होता है जहां पर आके हमको सेट होना होता है, जहां पर ईश्वर डिसाइड कर चुका होता है कि इस व्यक्ति को क्या करना है और किस जगह करना है।
तो पंडित जी, आज के लिए हमारे स्टूडेंट्स के लिए कोई जनरल सा उपाय बता दीजिए।
देखिए, आज का उपाय स्टूडेंट्स के लिए ही बताता हूं कि आपको क्या करना है। आपको अपनी सर्वश्रेष्ठता देखनी है।
और दूसरा कृष्ण का माध्यम चुने जो कर्म के स्वामी है, जिन्होंने कर्म फल का सिद्धांत हमें सिखाया है। तो एक काम करें, भोजपत्र पर अष्टगंध की स्याही और अनार की डंडी से अपनी चार Stream के बारे में लिख दे जो आपको सर्वाधिक प्रिय है, जिसमें आप सर्वाधिक अच्छा कर सकते हैं या करना चाहते हैं। श्री कृष्ण को वो चढ़ा दें और उसमें से एक उठा लें, और वो भी शनिवार के दिन।
जी।
निश्चित रूप से आपका सिलेक्शन अच्छा होगा।
बहुत बहुत धन्यवाद पंडित जी इस अहम जानकारी के लिए।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद नेहा जी, और दर्शकों आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
हम उम्मीद करते हैं हमारे सभी दर्शकों को बहुत कुछ जानने के लिए मिला होगा। तो फ्रेंड्स, इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक हम रोज़ आपके लिए लेकर आएंगे, पंडित जी से सवाल जवाब करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। लेकिन जाने से पहले हमारा YouTube channel Kundli TV, Facebook page Kundli TV like और शेयर करना ना भूलें।